Hello friends, welcome back to Asardar Nuskhe. आज हम बात करने वाले हैं यकृत यानी पित्ताशय की पथरी के बारे में, यानी गॉल ब्लैडर स्टोन के बारे में। पथरी के आयुर्वेदिक उपायों के बारे में आपने कहीं ना कहीं ज़रूर पढ़ा होगा या सुना होगा या उसके बारे में वीडियो ज़रूर देखी होगी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि पथरी बनती कैसे है, क्या कारण है, क्यों हमारे पेट में पथरी बनती है और इसके शुरुआती लक्षण क्या होते हैं? तो हम आपको इसी के बारे में आज बताएंगे। हम ये भी बताएंगे कि पथरी बनती कैसे है और इसके शुरुआती लक्षण क्या होते हैं। इसके साथ साथ हम आपके साथ एक ऐसा आयुर्वेदिक नुस्खा शेयर करने जा रहे हैं जिससे गॉल ब्लैडर की पथरी यानी पित्त की थैली की पथरी जो है वो बाहर निकल जाएगी बिना ऑपरेशन के। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे रेड बटन पर क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। पित्त की पथरी कैसे बनती है? पित्ताशय यानी जिसे हिंदी में यकृत कहते हैं, लीवर के नीचे स्थित होता है और इसी में पित्त जमा होता है, जहाँ से वह छोटी आंत में जाकर पाचन क्रिया में सहायता करता है। पित्ताशय में ही पित्त पथरी निर्माण करने वाले कोलेस्ट्रॉल का भी संचय होता है, यानी कोलेस्ट्रॉल बनता है। यह कोलेस्ट्रॉल पित्ताशय में जमा पित्त में घुलनशील होता है, परंतु कई बार जब हमें दो तीन दिन तक या एक हफ्ते तक कब्ज की समस्या रहती है, अम्लता होती है, अनियमित, असंतुलित और जल्दी ना पचने वाला खाना हम खा लेते हैं या फिर शराब पीते हैं या फिर नॉन वेजिटेरियन नॉन वेज खाते हैं, मांसाहारी चीज़ें खाते हैं, तो इन्हीं सब कारणों के कारण, इन्हीं सब कारणों से जो हमारे पित्ताशय में जो कोलेस्ट्रॉल है उसको पित्त में घुलने की जो घुल नहीं पाता है, घुलने की जो प्रोसेस है वो बहुत धीमी हो जाती है, जिसके कारण ये जो कोलेस्ट्रॉल है वो दूसरे पदार्थों के साथ मिलकर पथरी का निर्माण कर लेता है, पथरी का रूप धारण कर लेता है, जिसे पित्त पथरी यानी गॉल स्टोन कहते हैं। शुरुआत में पथरी बालू के कण की आकृति से होती है। दूषित पदार्थों के संयोग से बढ़कर बड़े आकार की हो जाती है। छोटे आकार की पथरियां पित्त नली यानी कॉमन बाइल डक्ट की राह से निकलकर आंतों में प्रवेश कर जाती है और मल के साथ निकल जाती है और रोगी को इनके होने का भी पता नहीं चलता। परंतु बड़े आकार की पथरियां जब पित्त नली में के अंदर प्रवेश करती हैं तो भयानक कष्ट होता है और जब तक ये पथरियां साधारण पित्त प्रणाली के रास्ते से हट नहीं जाती, आंतों के भीतर नहीं पहुंच जाती, तब तक यह भयानक दर्द होता रहता है, जो पित्त पथरी सूल यानी गॉल स्टोन कोलिक कहलाता है। पित्त पथरी के लक्षण क्या है, यानी कि अगर आपको भी कहीं ना कहीं अगर पथरी हो रही है तो उसके शुरुआती लक्षण क्या है। शुरुआत में रोगी को भोजन के बाद पित्ताशय के आसपास बेचैनी सी महसूस होती है, फिर पेट में दर्द नाभि के ऊपर या दाहिने ओर नीचे की तरफ पित्ताशय के आसपास मालूम होता है, जो हल्का होता है, जो प्राय खाना खाने के बाद शुरू होता है और उल्टी होने के बाद ही कुछ आराम मिलता है। रोग अधिक पुराना होने पर खाने में अरुचि यानी खाने का मन नहीं करता है और पेट का दर्द भी बढ़ जाता है। पथरी बड़ी होने पर दर्द पेट के पूरे हिस्से में होने लगता है और कभी-कभी दाहिने कंधे तक बढ़ जाता है। यह दर्द ऐंठन जैसा तेज होता है जो अचानक आरंभ होता है तथा कुछ घंटों तक बना रहता है। तेज दर्द में उल्टियाँ भी हो सकती हैं। पथरी के पित्त नली में अटक जाने से कई बार चक्कर आ जाते हैं और तेज बुखार भी आ जाता है। अल्ट्रासाउंड के द्वारा पथरियों की संख्या का पता लगाया जा सकता है। अब हम बात करेंगे पथरी से बचने के उपाय के बारे में। चाहे पित्ताशय की पथरी हो या गुर्दे की पथरी हो, सभी पथरियों की उत्पत्ति का संबंध विभिन्न रसाव ग्रंथियों यानी जो सीक्रेट ग्लैंड्स, सिक्रेशन ग्लैंड्स होते हैं, जो कि हार्मोन्स होते हैं, जहाँ हार्मोन्स होते हैं की क्रियाशीलता से होता है। यानी अगर जो हार्मोन्स की सिक्रेशन वो बढ़ जाती है या घट जाती है, इससे भी बहुत सारी बीमारियां होती हैं। गलत खाना खाने से या खांसी, कफ का दोष बढ़ जाने से शरीर में पाचन प्रणाली और सिक्रीशन सिस्टम का काम जो है वो अपना काम सुचारू रूप से यानी सही ढंग से नहीं कर पाती। अंत खान पान सुधारने तथा ऋतु यानी मौसम के अनुसार आयुर्वेदिक तरीके से खाना खाने से या चीज़ों को करने से पथरी होने का डर नहीं रहता। अब हम बात करेंगे कि वो कौन सी चीज़ें हैं जो खाने से हम पथरी से बच सकते हैं और वो कौन सी चीज़ें हैं जिनका सेवन हमें कम से कम करने चाहिए अगर हमें पथरी से बचना है तो। वो चीज़ें जो हमें खाना चाहिए, जौ, मूंगफली, मूंग की छिलके वाली दाल, चावल, परवल, तुरई, लौकी, करेला, मौसमी, अनार, आंवला, मुनक्का, जैतून का तेल आदि। भोजन इसके साथ ही भोजन जो है वो आपका सादा होना चाहिए, कम से कम तेल और घी वाला होना चाहिए तथा आसानी से पचने वाला होना चाहिए। इसके साथ साथ आप योग भी करें जिससे कि भोजन आसानी से पच जाए। वो चीज़ें जो हमें नहीं खानी चाहिए, मांसाहारी चीज़ें, शराब, नशीले पदार्थों का सेवन, उड़द की दाल, दूध के बनी मिठाइयाँ, नमकीन, तीखे मसालेदार तले हुए चीज़ें, खट्टे खमीर उठाए गए खाद्य पदार्थ जैसे कि इडली, डोसा, ढोकला, अधिक चर्बी, मसाले एवं प्रोटीन के सेवन से बना हुआ खाना। अब बात करते हैं उस नुस्खे के बारे में, उस असरदार चमत्कारिक नुस्खे के बारे में जिसके बारे में मैं बताने वाली हूँ, जो कि आपके गॉल ब्लैडर के यानी पित्त के थैले की पथरी को निकाल देगा।
इसके लिए आपको सिर्फ पांच चीज़ों की ज़रूरत है। पहला है बादाम की गिरी। बादाम की गिरी के आपको तीन लेने हैं, पूरे तीन बादाम की गिरियाँ लेनी है। तीन ही मुनक्का यानी किशमिश लेना है। खरबूजा के बीज जो है वो आपको पाँच ग्राम लेने हैं। छोटी इलायची जो है, जो हरी वाली छोटी इलायची होती है, उसको दो लेना है। इसके साथ ही आपको दस ग्राम मिश्री लेना है। इन पांचों को पीस लेना है, बारीक बिल्कुल पीस कर इसकी जैसे शरबत बनाते हैं उस तरह से शरबत बनाना है, सिर्फ आधे कप पानी में मिलाकर। उसके बाद से इसे छान लेना है। छान कर पित्ताशय की पथरी में, अगर किसी को पित्ताशय की पथरी है उसको देने से इसका चमत्कारिक लाभ मिलता है। जबकि अगर निम्नलिखित लक्षण रहते हैं तो वो तो, तो ये दवाई उस उस मरीज के लिए रामबाण है। यकृत के नीचे दर्द यानी लीवर के नीचे दर्द, जो यानी अगर आपकी जो पथरी है वो पित्त की थैली में है, साथ में उल्टी होने पर कुछ आराम मिले, जैसे कि आपने खाना खाया और आपको तुरंत उल्टी हो गई, उल्टी होने के बाद आपको कुछ रिलैक्स मिलता है, तो ये तो ये दवाई आपके लिए रामबाण है। और पुनः दर्द हो और दर्द बराबर बना रहे तो इससे बेहतरीन दवा पथरी की हो ही नहीं सकती। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करें, हमारे वीडियो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.